जय हिंद साथियों, आपका LovelyGkTrick में फिर से स्वागत है। जी हां दोस्तों, pashuparicharak के लिए मॉडल पेपर लेके आए हूं। आज अपना मॉडल पेपर नंबर रहने वाला है एक। जो भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ चुके हैं वो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें, और चैनल को क्या कर लो, सब्सक्राइब कर लो। जी हां दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट अपने बीच में पहला क्वेश्चन रहने वाला है कि निम्नलिखित में से सुमेलित युग्म है, मतलब आपको जो सही पहचानना है इसके अंदर कौन सा सही है। जी दोस्तों, इसके अंदर आपको साइंस के क्वेश्चन मिलेंगे, जीके रहने वाला है, बी पार्ट रहने वाला है। ध्यान रखना दोस्तों, पूरे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, देखना आपके कितने सही होते हैं और कितनी तैयारी है आपकी। चलिए, जगत अंबिका माता का मंदिर कहाँ है दोस्तों, ध्यान रखना, इसमें से गलत ढूंढो, मतलब सही ढूंढना आपका कौन सा सही है। का जगत अंबिका का माता जयपुर में है, शिला देवी उदयपुर में है, आवड़ माता बिलाड़ा में है, बरली माता चित्तौड़गढ़ में है। कमेंट कीजिएगा, देखते हैं कौन सही आंसर देता है। शाबाश, कीजिए कमेंट। जी हाँ, जगत अंबिका माता का मंदिर दोस्तों जयपुर में नहीं है, उदयपुर में है। कहाँ है? उदयपुर में है। शीला देवी, सर शीला देवी तो आमेर में है। कहाँ है? आमेर में है। आमेर कहाँ है? जयपुर में है। ये ध्यान रखना, ये भी गलत है, ये भी गलत है। आवड़ माता, आवड़ माता का मंदिर सर जैसलमेर में है। कहाँ है? जैसलमेर में है। सर बिलाड़ा में तो I am Bilara, तो आई माता है। कौन सी माता है? आई माता है। याद रखना दोस्तों आपको, I am Bilara, I am Bilara, Bilara से याद रहेगा आपको। उसके बाद बड़ली माता का मंदिर तो चित्तौड़गढ़ में है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। जिन जिन विद्यार्थियों ने डी ऑप्शन दिया था बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे बीच में ये रहा, निम्नलिखित में से असत्य कथन है, मतलब इसके अंदर आपको गलत पहचानना है। पहला है छींक माता का मंदिर जयपुर में है, सुगाली माता का मंदिर माता के चौपन से दस भुजाएं हैं, जमोया माता ढूंढाड़ के कछुआ वंश की कुलदेवी है, रानी सती का मूल नाम नारायणी बाई है। तो दोस्तों बताइए इनमें से कौन सा गलत है, देखते हैं कौन कमेंट करता है सही, बताइए शाबाश। जी हाँ, देखिए छींक माता का मंदिर बिल्कुल सही बात है कि जयपुर में है। अगर नकटी माता पूछ ले, नकटी माता का भी जयपुर में है, ध्यान रखना। सुगाली माता के चौपन सिर नहीं थे, चौपन भुजाएं थी। क्या थी? चौपन भुजाएं थी और दस सिर थे। दोस्तों ये गलत था, इसके अंदर ध्यान रखना। बी नंबर आपका गलत रहने वाला है। जमुआर माता ढूंढाड़ के कछुआ वंश की कुलदेवी है, रानी सती का मूल नाम नारायणी बाई था, बिल्कुल सही है। इनका मंदिर पूछूं तो कहाँ है? झुंझुनू में है। कहाँ है? झुंझुनू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, बीकानेर चित्र शैली में रामलाल, अली रजा, हसन आदि के नाम उल्लेखनीय हैं जो थे किस राजा के समय थे ये आपको बताना है। महाराजा राय सिंह के समय, महाराजा अनूप सिंह के समय, महाराणा महाराजा सादुल सिंह के समय या महाराणा गंगा सिंह के समय। तो बताइए दोस्तों किसके समय थे।
जी हाँ, बीकानेर चित्र शैली में ध्यान रखना, मैथेरन कला प्रसिद्ध है यहाँ की। मैथेरन कला भी पूछे कहाँ की प्रसिद्ध है, तो मैथेरन कला बीकानेर की प्रसिद्ध है दोस्तों, ध्यान रखना। जी हाँ, अनूप सिंह के समय थे, महाराजा अनूप सिंह के समय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चित्रों की आवेरी जिसे क्या बोलते हैं? तस्वीरों का कारखाना बोला जाता है। क्या बोला जाता है? तस्वीरों का कारखाना भी बोला जाता है, कारखाना भी बोला जाता है दोस्तों, ध्यान रखना। नामक चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया था? रतन सिंह ने, अमर सिंह ने, जगत सिंह ने या संग्राम सिंह ने? तो बताइए किसने करवाया था? जी हाँ, जगत सिंह प्रथम ने करवाया था। किसने करवाया था? जगत सिंह प्रथम ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारे बीच में, साधु सीताराम दास का निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंध है? शेखावटी किसान आंदोलन से, हड़ौती किसान आंदोलन से, बिजोलिया किसान आंदोलन से, मेवात किसान आंदोलन से है। बताइए। जी हाँ, इसका सही आंसर रहने वाला है बिजोलिया किसान आंदोलन का जो प्रथम चरण हुआ था। कौन सा चरण? प्रथम चरण हुआ था, उसमें किसने नेतृत्व किया था? साधु सीताराम दास ने किया था। कब किया था? सन आपको पता होना चाहिए, अठारह सौ सत्तानवे से लेकर 1915 के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, ये रहा, डॉक्टर वी एन मिश्र ने तिलवाड़ा सभ्यता का काल क्या माना है? पहले तो आपको यह पता होना चाहिए तिलवाड़ा सभ्यता है कहां, तो बालोतरा में है। कहां है? बालोतरा में है। नदी पूछूं तो लूणी नदी के किनारे है। कौन सी नदी? लूणी नदी के किनारे है दोस्तों, ध्यान रखना। इसका ऑप्शन बताओ ए बी सी डी, कौन सा सही रहने वाला है? जी हाँ दोस्तों, 500 ईसा पूर्व से लेकर 200 ईस्वी तक माना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सन 1730 में राजस्थान के जोधपुर जिले में खेजली आंदोलन किसके समय हुआ था? ये आपको बताना है किस किस समय हुआ था या किसके लिए भी हुआ, दोनों क्वेश्चन बताओ। किसके लिए हुआ, पहला तो क्वेश्चन ये बन गया। दूसरा, इस समय राजा कौन था? इस समय राजा कौन था? शाबाश, बताइए। जी हाँ, सभी को पता है कि वन संरक्षण के लिए हुआ था। किसके लिए हुआ था? वन संरक्षण के लिए हुआ था। हुआ कब था? 12 सितंबर 1730 को हुआ था। 12 सितंबर को खेजड़ी दिवस मनाते हैं सर। क्या मनाते हैं? खेजड़ी दिवस मनाते हैं सर। इसमें तो 363 लोगों को काटा गया था। नेतृत्व किसने किया था? नेतृत्व किसने किया था? अमृता देवी ने किया था। किसने किया था? अमृता देवी ने किया था। सर इस समय राजा तो अभय सिंह था। कौन था? अभय सिंह था, जिसको भय नहीं था उसने कहा काट दो। जिसको भय नहीं था किस कहा काट दो। किसको कहा था? गिरधर दास को कहा था। किसको कहा था? गिरधर दास को कहा था दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट आता है, राजस्थान में संभाव्य वाष्पीकरण या वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक दर सर्वाधिक किस जिले में है?
गंगानगर, कोटा, डूंगरपुर, जैसलमेर या कोई नहीं। दोस्तों फटाफट बताइएगा कौन सा इसका सही रहने वाला है। कीजिए कमेंट, देख पा रहा हूं मैं आपके कमेंट, शाबाश, कमेंट कीजिएगा। गंगानगर, कोटा, डूंगरपुर, जैसलमेर या कोई नहीं, आप छोड़ना चाहोगे? जी हाँ, फटाफट बताइए। जी हाँ, जैसलमेर है। कौन सा है? जैसलमेर है, शाबाश। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में से राजस्थान में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ए डब्ल्यू राजस्थान का दक्षिणी भाग है, सी डब्ल्यू जी राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी भाग है, B W H W Jaisalmer Bikaner का भाग है, B S H W Hanumangarh Ganganagar का भाग है। तो देखिए दोस्तों, ए डब्ल्यू सबसे छोटा है, ए डब्ल्यू सबसे छोटा प्रदेश है, ध्यान रखना। कोपेन ने चार भागों में बांटा था, चार में से सबसे छोटा पूछूं तो कौन सा होगा? कोपेन वाला होगा। बड़ा पूछूं तो B S, B S H W वाला है। अब इसमें से सुमेलित नहीं है। ए डब्ल्यू दक्षिणी भाग है सर, बिल्कुल सही है। सी डब्ल्यू जी जी दक्षिणी पूर्वी भाग मैदानी क्षेत्र है, तो मैदान में तो क्रिकेट खेलते हैं, तो सी से क्रिकेट याद रखेंगे। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जहां ज्यादा टिब्बे हैं, इस तरह डब्ल्यू की तरह आपको मरुस्थल दिखाई देता है, टिब्बे दिखाई देते हैं, जहां बी के साथ डब्ल्यू आएगा तो वो क्या हो जाएगा? जैसलमेर बीकानेर आ जाएगा। लेकिन बी एस एच डब्ल्यू बड़ा है, लेकिन यहाँ हनुमानगढ़ नहीं आते, हनुमानगढ़ गंगानगर नहीं आता, इसमें सुमेलित ये नहीं है, तो कौन से आते हैं? जोधपुर और अजमेर वाला क्षेत्र आता है दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रामदेव जी के मुसेरे भाई कौन थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये तो। रामदेव जी के मौसेरे भाई बताओ फटाफट। रामदेव जी का जन्म हुआ था कहां? उड़का सुमेर शिव तहसील में हुआ था। कहां हुआ था? उड़का सुमेर शिव तहसील बाड़मेर में हुआ था, ये मैंने बता दिया। अब बताओ उनके मौसेरे भाई कौन थे? शाबाश, कौन थे मौसेरे भाई? जी हाँ, कौन थे? हड़बू जी थे। हड़बू जी का जन्म कहाँ होता है? हड़बू जी का मंदिर कहाँ है? दोनों के दोनों बता दो मुझे फटाफट। जन्म होता है बुड़ेल नागौर में। कहाँ होता है? बुड़ेल नागौर में होता है। जबकि मंदिर पूछू तो बेंगटी गांव में है। बेंगटी गांव कहाँ पड़ता है? फलोदी में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? फलोदी में पड़ता है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन से लोक देवता जैसलमेर के राव रणगदेव भाटी से युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे? हड़बू जी, मेहर जी या देवनारायण जी या पाबू जी? शाबाश, बताइए कौन हुए थे? रणंगदेव जी भाटी के साथ युद्ध करते वीर गति को प्राप्त हुए थे कौन? शाबाश, जी हाँ, मेहा जी। कौन? मेहा जी। मेहा जी बापणी फलोदी में मंदिर, इनका ध्यान रखना, बापणी फलोदी में इनका मंदिर है दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने बीच में।
ये रहा, तुलसी, हालरो, तिमणिया तथा पोत नामक आभूषण महिलाओं द्वारा शरीर के कौन से भाग पर पहने जाते हैं? तुलसी, हालरो, तिमणिया, पोत। जी हाँ दोस्तों, जिस ट्रिक में मैंने याद करवाए थे तो याद रखना, तुलसी जी ने बजट पेश किया था। क्या किया था? बजट पेश किया था, उसमें से ही लिए गए हैं, याद रखना। सारे दिन गलियां में हाल तो डोल तो रहे हाल रो आ गयो, जी करे तेरो टेटो दबा दूं, पोता ने खिला घर चाल। ये देखो, ये सब है इसके अंदर। अगर आप ईमानदारी से याद करते हैं तो ये किसकी ट्रिक थी ये आपको पता होना चाहिए। जी हाँ, गले की ट्रिक थी। किसकी थी? गले की ट्रिक थी दोस्तों, ध्यान रखना, बहुत अच्छे तरीके से आपको याद हो रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, ये रहा, टोडर नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? टोडर सिर, गले में, हाथ में, पैर में, बताइए कहाँ पहना जाता है? शाबाश, टोडर है जो, टोडर है जो पैरों में पहना जाता है, एक नेवरी आभूषण होता है जो चर्चा में चल रहा था, काफी एग्जाम में आया। नेवरी आभूषण कहाँ पहना जाता है? पैरों में ही पहना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुक्र नीति के अनुसार किस दुर्ग को सर्वश्रेष्ठ बताया गया है दोस्तों बताओ। शाबाश, सैन्य दुर्ग को, गिरी दुर्ग को, शाही दुर्ग को या पारिख दुर्ग को? शाबाश, बताइए किसको शुक्र नीति के अनुसार सबसे अच्छा दुर्ग माना गया है? जी हाँ, सैन्य दुर्ग को माना गया। किसको? सैन्य दुर्ग को माना गया है। नेक्स्ट आता है, तुलजा भवानी मंदिर एवं नवलखा भंडार किस दुर्ग में स्थित है? तुलजा भवानी मंदिर व नवलखा भंडार किस दुर्ग में स्थित है? जी चित्तौड़गढ़ में। कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में है। कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में है। उसके बाद निम्नलिखित में से किन जिलों के समूह को उनकी औसत वार्षिक वर्षा के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित किया गया है? जी दोस्तों, आपको आरोही क्रम में उसको क्या करना है? व्यवस्थित करना है, व्यवस्थित करना है दोस्तों, ध्यान रखना। इसका सही आंसर क्या होगा देखते हैं, कौन आंसर दे सकता है। जी हाँ, सबसे कम होती है जोधपुर में, जोधपुर के बाद उदयपुर, उदयपुर के बाद राजसमंद आएगा, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे बीच में आता है, ये रहा, हथमती, मेसवा और माजम सहायक नदियां किसकी हैं? ये माही की हैं, बनास की है, काली सिंध की है या साबरमती की है? शाबाश, हथमती वगैरह बताइए, माजम वगैरह किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये साबरमती की है। किसकी है? साबरमती की सहायक नदियां हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लिविंगस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया किसके द्वारा 1912 ईस्वी में लिखा गया था? शाबाश, बताइए दोस्तों। Motilal Menaria, Kanhaiyalal Munshi, L P Tessitore, George Abraham Lincoln, Grierson. बताइए कौन होगा इसका सही आंसर? एक दो तीन चार।
जी हाँ, इसका सही आंसर रहने वाला है जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, Rajasthan real estate regulatory authority Rajasthan RERA का गठन किस वर्ष किया गया था? रेरा का गठन किस वर्ष किया गया था? ध्यान रखना दोस्तों, 2018 में, 17 में, 16 में, 19 में। बताइए कब किया गया था? जी हाँ, 2019 में किया गया था। कब किया गया था? 2019 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किसका कार्यकाल राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में लंबा रहा था? L L Joshi, C R Chaudhary, J M Khan, D S Tiwari. शाबाश, बताइए। जी, इसका सही आंसर रहने वाला है डी एस तिवारी। क्या रहने वाला है? डी एस तिवारी रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके बीच में, ये रहा, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? राजस्थान हस्तशिल्प नीति 17 सितंबर 2022 में लागू की गई थी। इस नीति का उद्देश्य राज्य में हस्तशिल्पों और बुनकरों को उन्नत तकनीकी और आवश्यक वित्तीय और विपणन सहायता प्रदान कर प्रोत्साहित करना है। नीचे दिए गए कूटों की मदद से सही उत्तर बताइए। ये दो ही हैं, हैं दोनों में से ध्यान रखना, सत्य है या असत्य है ये ध्यान रखना। तो बताइए केवल सत्य बी है या ए बी दोनों सत्य हैं, या ना तो ए है ना ही बी है, या केवल ए सत्य है? वापस देख लीजिए एक बार। जी हाँ, राजस्थान हस्तशिल्प 17 सितंबर 2022 में ही लागू होती है, बिल्कुल सही है। इस नीति का उद्देश्य हस्तशिल्पों का बुनकर का क्या करना था, तकनीकी में विपणन सहायता देना था, ये भी सही है दोस्तों। इसका सही आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों ही सही हैं, समझ गए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, ये रहा। अकबर, अकबर ने प्रताप से समझौते के प्रयास में चार शिष्टमंडल भेजे थे, याद आ रहा है? चार शिष्टमंडल भेजे थे। हाँ सर याद तो आ रहा है। निम्न में से किसके, किसने शिष्टमंडल का नेतृत्व नहीं किया था? चार थे, चार में से एक ने नहीं किया था, बताओ कौन था वो? मैंने याद करवाया था कि अकबर का जमा ही भट्टो बिठा देता है, कौन? महाराणा प्रताप। ट्रिक थी जमा भट्टो। क्या ट्रिक थी? जमा भट्टो ट्रिक थी। जैसे जलाल खां आया था, सर जलाल खां तो कब आया था? 1572 में आया था। कब आया था? 1572 में आया था। मां से मान सिंह आया था कब? 73 में।
पंद्रह सौ तिहत्तर में आया था। फिर कौन आया? भगवंत दास आया था, भगवंत दास आया था। भगवंत दास भी सर तिहत्तर में आया था। टो से टोडरमल, टो से टोडरमल, टोडरमल भी कब आया? ध्यान रखना तिहत्तर में आया था। कब आया था? तिहत्तर में आया था। इसकी ट्रिक बनती है जमा भटो, जमा भटो, जैसे जलाल खां, मा से मान सिंह, बै से भगवंत दास, टो से टोडरमल। तो सब प्रथम कौन आया था? जलाल खां आया था। ये चार थे, लेकिन इसमें से नेतृत्व नहीं किया भगवान दास ने किया था, टोडरमल ने किया था, अबुल फजल ने नहीं किया। इसका ऑप्शन रहने वाला है नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बीच में ये रहा, अलाउद्दीन खिलजी की सेना द्वारा रणथंभौर के किले की घेराबंदी के समय उसका कौन सा सेनापति राव हमीर देव के सैनिकों द्वारा मारा गया था? शाबाश। उलुग खां था, नासिर खान था, मोहम्मद खान था, नुसरत खान था। बताइए कौन था? देखते हैं कौन सही आंसर दे पाता है। जी हाँ, नुसरत खान था। कौन था? नुसरत खान था दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद निम्न में से कौन सी दादू पंथ की शाखा नहीं है? दादू पंथ की शाखा नहीं है। विरक्त, नागा, तांबा या खालसा? बताइए कौन सी नहीं है? जी हाँ, विरक्त है, नागा है, खालसा है, लेकिन तांबा नहीं है। दोस्तों इंपॉर्टेंट लगाना इस क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सलेमाबाद में निम्बार्काचार्य पीठ की स्थापना किसने की थी? हरिव्यास देव ने, परशुराम देव ने, या नारायण देव ने, या हरिवंश देव ने? बताइए किसने की थी? शाबाश। सलेमाबाद पूछूं निर्वाह समाचार है कहाँ? अजमेर में है। कहाँ है? अजमेर में है। नदी पूछूं तो रूपनगढ़ नदी का, रूपनगढ़ नदी, रूपनगढ़ नदी का उद्गम पूछूं तो कुचिल नामक स्थान से होता है सर, कुचिल नामक स्थान से होता है। रूप को कुचल देंगे, याद रखना, कुचिल नामक स्थान से होता है। तो सलेमाबाद पूछूं कौन सी नदी के किनारे है? रूपनगढ़ नदी के किनारे है। रूपनगढ़ नदी का उद्गम पूछूं तो कुचिल नामक स्थान से होता है। सलेमाबाद ने की पीठ पूछूं तो स्थापना किसने की थी? परशुराम देव ने की थी। किसने की थी? परशुराम देव ने की थी दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अठारह ईस्वी में राजपूताना की छह ब्रिटिश छावनियों में से कौन सी सबसे शक्तिशाली छावनी थी? जी दोस्तों कितनी छावनियां थी? छह छावनियां थी। कितनी छावनियां थी? छह छावनियां थी दोस्तों, ध्यान रखना। ए नानी मेरो ब्याह देख, ए नानी मेरो ब्याह कर दे, ये दो ट्रिकें बनती हैं, इसके अंदर कुछ भी आप मना सकते हो। लेकिन राजस्थान में क्रांति की शुरुआत होती है कब? 28 मई अठारह सौ सत्तावन से। कब होती है? 28 मई अठारह सौ सत्तावन की। कहां से? नसीराबाद से होती है, जो कि शक्तिशाली छावनी थी दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बिजोलिया के किसानों ने गिरधरपुरा गांव में एकत्रित हुए थे। निम्न में से किन्हें महाराणा से मिलने के लिए उदयपुर भेजा? शाबाश बताइए। सीताराम दास और हीरालाल, नानजी पटेल और ठाकरी पटेल, हीरालाल और तेज सिंह, ब्रह्मदेव और फतेहकरण चारण। बताइए इसमें से कौन सा सही है? नानजी पटेल और ठाकरी पटेल, नानजी पटेल और ठाकरी पटेल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1516 ईस्वी में मीरा का विवाह किससे हुआ था? शाबाश बताइए, 1516 में मीरा का विवाह किससे हुआ था? मैं क्वेश्चन आपसे और पूछता हूं, इसका कमेंट कीजिए आप फटाफट। मुझे बताइए कि मीरा मंदिर कहाँ है? मीरा मंदिर कहाँ है? दूसरा मेरा आपसे ऑप्शन ये है कि मीरा संग्रहालय कहाँ है? मीरा संग्रहालय कहाँ है? ये दोनों ऑप्शन क्वेश्चन के आंसर देने आपको दोस्तों, ध्यान रखना। शाबाश दीजिए। पहला तो मीरा की शादी किससे हुई, दूसरा क्वेश्चन ये कि मीरा मंदिर कहाँ है, मीरा संग्रहालय कहाँ है। तीन क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं मैं जी दोस्तों। मीरा की शादी होती है किससे? भोजराज से होती है। किससे होती है? भोजराज कौन था? राणा सांगा का पुत्र था, राणा सांगा का पुत्र था दोस्तों, ये भी ध्यान रखना। उसके बाद मीरा मंदिर पूछूं तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है। कहाँ है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है। मीरा संग्रहालय पूछूं तो उदयपुर में है। कहाँ है? मीरा संग्रहालय पूछूं तो उदयपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे बीच में आता है, सुमेलित करना है दोस्तों, ध्यान रखना। क्या करना है? सुमेलित करना है। शाबाश। पाबू जी के छंद, पाबू जी के गीत, पाबू जी के सोरठे, पाबू प्रकाश, बताइए रचनाकार कौन है इनके? देखते हैं कौन सही आंसर दे पाता है जी। पाबू जी का छंद किसके द्वारा लिखा गया था? मेहा जी चारण द्वारा लिखा गया था। पाबू जी के गीत थे जो बांकी दास द्वारा लिखे गए। किसके द्वारा? बांकी दास। पाबू जी रे सोरठे रामनाथ द्वारा लिखे गए। पाबू प्रकाश पूछू तो आसिया मोड़ जी हैं, आसिया मोड़ जी के द्वारा लिखे गए थे दोस्तों, ध्यान रखना। पाबू जी की छंद पूछूं तो मेहा जी चारण, पाबू जी की गीत पूछूं तो बांकी दास, पाबू जी के सोरठे पूछूं तो रामनाथ, पाबू प्रकाश पूछूं तो आसिया मोड़ जी द्वारा लिखे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ये रहा, बेसर और भंवरकड़ी नामक आभूषण महिलाओं द्वारा में पहना जाता है, कहां पहना जाता है ये आपको बताना है। नाक में, हाथ में, पैर में, गले में। नाक में, हाथ में, पैर में, गले में कहां पहना जाता है दोस्तों बताइए फटाफट।
जी हाँ, कहां पहना जाता है? नाक में पहना जाता है। कहां पहना जाता है? नाक में पहना जाता है, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 1933 ईस्वी में कलकत्ता में आयोजित अखिल, अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? रत्ना, रतन शास्त्री ने, जानकी देवी बजाज ने, अंजनी देवी ने, गायत्री देवी ने। बताइए किसने की थी? जी हाँ, जानकी देवी बजाज ने की थी। किसने की थी? जानकी देवी बजाज ने की थी दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक लोहे और चमड़े से बना वाद्य यंत्र जो मंदिरों में प्रार्थना के समय तथा त्योहारों और धार्मिक उत्सवों के समय बजाया जाता है, वह कौन सा, कौन सा है वाद्य यंत्र? बताइए दोस्तों, कौन सा वाद्य यंत्र है? सितार है, तबला है, सारंगी है या नौबत है? बताइए शाबाश। जी हाँ, कौन सा है? नौबत वाद्य यंत्र है, ये आपको पता होना चाहिए, नौबत वाद्य यंत्र। उसके बाद राजस्थानी भाषा में मोड़िया लिपि को और किस नाम से जाना जाता है? महाजनी, देवनागरी, वर्ज, मारवाड़ी। बताइए किस नाम से जाना जाता है? जी हाँ, महाजनी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? महाजनी के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। नीचे दिए हुए कूट से लिखित। बताइए, नीचे कूट दिए गए हैं, उसमें से आपको सही पहचानना है। सही। कोमलगढ़ और बोराट के पठार का सर्वोच्च बिंदु, सर्वोच्च बिंदु है कोमलगढ़ में। रघुनाथगढ़ उत्तरी अरावली का सर्वोच्च शिखर है। उड़िया पठार माउंट आबू के निकट स्थित है। जी सही उत्तर का चयन कीजिए। जी हाँ, कोमलगढ़ बराट के बीच पठार पूछूं तो सर्वोच्च बिंदु है, बिल्कुल सही है। उसके बाद रघुनाथगढ़ की अरावली सर्वोच्च, ये भी सही है। उसके बाद कौन सा दिया हुआ है कि उड़िया का पठार माउंट, सभी सही है दोस्तों, ए बी सी, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, ये रहा, फिर सुमेलित करना है। वाह, राजस्थान के खनिज आ चुके हैं दोस्तों, ध्यान रखना, बहुत इजी पूछूं तो मैं आपसे कौन सा टॉपिक होगा तो खनिज होगा। जो भी विद्यार्थी कहते हैं हमें याद नहीं होते, बड़े शानदार तरीके से याद करवाता हूं मैं। देखिए टंगस्टन पूछूं, tungsten Nagaur, tungsten Nagaur, tungsten Nagaur. उसके बाद अबेस्टोस, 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 मिलान करना है दोस्तों, ध्यान रखना। सूर्य उदय होते ही ऐसे वैसे लोग मिल जाए तो पूरा दिन खराब जाता है, पूरा दिन खराब जाता है। तो सूर्य उदय होते से उदयपुर याद होगा, ऐसे वैसे से अबेस्टोस होगा। फेल्सपार, फेल्सपार, देखिए दोस्तों फेल्सपार हुआ।
क्वार्टर्ज हुआ, क्वार्टर्ज हुआ, ध्यान रखना क्वार्टर्ज हुआ, ये दोनों के दोनों कहाँ निकलते हैं? अजमेर में निकलते हैं। कहाँ निकलते हैं? अजमेर में। तो आज की बात थी, कौन सी बात थी? आज की बात थी बर्मा म्यूलाइट, एक और होता है बर्मा म्यूलाइट, ये भी कहाँ निकलता है? अजमेर में निकलता है। एक साथ याद करना, बर्मा म्यूलाइट, फेल्सपार, क्वार्टर्स। बर्मा जी ने आज, आज की बात है, आज से अजमेर याद रहेगा। आज की बात है कि बर्मा जी ने क्वार्टर लगा रखा था, क्यों? वह फेल हो गए थे, फेल हो गए थे। और वैसे भी फेल पास कहां से होते हैं? अजमेर से होते हैं। उसके बाद दोस्तों अपने पास है कि मैगजीन, मैगजीन बांसवाड़ा, सोना कहाँ निकलता है? सोना, सोना भी बांसवाड़ा में निकलता है। सोना नहीं तो बांस के डंडे पड़ेंगे। क्या पढ़ ले? मैगजीन पुस्तक आती है, मैगजीन पढ़ ले दोस्तों। याद हुआ कुछ? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपने। ये रहा, राज किरण और आरडी सत्तावन किस फसल की उन्नत किस्में हैं? बाजरा, चना, जौ, मक्का। बताइए किसकी है आरडी 57 और राज किरण? बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखना। जी हाँ, जौ किसका है? जौ का है दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लिग्नाइट पर आधारित ताप विद्युत संयंत्र स्थित है, कौन सा है ये आपको बताना है। गिराल तथा बांसवाड़ा, छबड़ा, सूरतगढ़, कवाई, दानपुर, गुड़ा गांव, गिराल। शाबाश, बताइए जी। लिग्नाइट गुड़ा, गुड़ा कहाँ, गुड़ा कहाँ पड़ता है? पलाना बीकानेर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? पलाना बीकानेर में पड़ता है। इसका सही आंसर है ना लिग्नाइट गिरल वाला भी है, तो चार नंबर इसका सही ऑप्शन रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके बीच में, ये रहा, सूची दी गई है, आपको सुमेलित करना है, ध्यान रखना। सूरती किसकी नस्ल है, मगरा किसकी है, बरबरी किसकी है, मालवी किसकी है? शाबाश कीजिएगा। सूरती सर ये तो भेड़ की है, और सॉरी भैंस की है। सूरती पूछूं तो किसकी है? भैंस की है। मगरा पूछूं तो भेड़ की है, मगरा पूछूं तो भेड़ की है। बरबरी पूछूं तो बकरी की है, बरबरी बकरी, बरबरी बकरी। मालवी पूछूं तो गाय की है, मालवी पूछूं तो गाय की है। जो ध्यान रखना, चार दो एक तीन इसका सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान सरकार ने जलवायु परिवर्तन नीति की शुरुआत कब की? शाबाश, राजस्थान सरकार ने जलवायु परिवर्तन की 2018 में, 2021 में, 2010 में, 2023 में, बताइए कब की थी?
देखते हैं कौन सही आंसर दे पाता है। जी हाँ, 2023 में, कब? 2023 में दी थी। उसके बाद निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? दोस्तों बहुत आसान और जबरदस्त क्वेश्चन साइंस के आ चुके हैं आपके बीच में, छोड़ना मत क्लास को, ईमानदारी से देखो पूरा का पूरा। देखिए कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? यकृत को, पलिया को, मस्तिष्क को, हृदय को। शाबाश, बताइए किसे कहा जाता है? पलिया को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? पलिया को कहा जाता है। दोस्तों ध्यान रखना, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। गुणसूत्र की संरचना में निम्नलिखित में से सम्मिलित होते हैं, कौन होते हैं? डीएनए होते हैं या आरएनए होते हैं, डीएनए आरएनए होते हैं, डीएनए या आरएनए होते हैं या स्टोन होते हैं। तो इसका सही आंसर होने वाला है, बताइए कौन सा इसका सही आंसर रहने वाला है? जी हाँ, इसका सही आंसर रहने वाला है डीएनए एम स्टोन होते हैं, समझ गए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, एड्स के उपचार में निम्न में से किस प्रकार की औषधियों का प्रयोग होता है? रिट्रोवायरल, एंटी रेट्रोवायरल, एंटीबॉडीज या एंटीस्पेस्टिक। बताइए कौन सा इसका सही आंसर रहने वाला है? जी हाँ, ये कमेंट कीजिए फटाफट। जिस विद्यार्थी ने ऑप्शन ए का जवाब दिया है बिल्कुल सही है, रिट्रोवायरल होता है। कौन सा होता है? रिट्रोवायरल होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, निम्न में से कौन से समूह में जीवाणु जनित रोग दिए गए हैं? बताइए कौन से हैं, ए, बी, सी या डी? सही आंसर बताइए, शाबाश। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहने वाला है। डिप्थीरिया, लेप्रोसी या प्लेग, ये तीनों होते हैं जीवाणु जनित रोग होते हैं दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इकोसिस्टम। इकोसिस्टम क्या होता है? पारितंत्र शब्द सबसे पहले किसने बनाया था? हैकल ने, बार्मिंग ने, ओडम ने या टेंसले ने? बताइए किसने बनाया था? जी हाँ दोस्तों, एक तो है इकोसिस्टम, दूसरा होता है इकोलॉजी। दोनों कंफ्यूज करते हैं, इकोसिस्टम और इकोलॉजी शब्द। जी हाँ, इकोलॉजी पूछूं तो हैंकल ने बनाया था, इसने हैंकल ने नाम शब्द दिया था, और इकोसिस्टम का दिया था टेंसले ने, ए जी टेंसले ने दिया था दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, प्रिज्म। प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन होता है, तो वो क्या होता है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है या प्रकाश का परिक्षेपण कहलाता है, प्रकाश का विवर्तन कहलाता है, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है?
प्रिज्म। शाबाश, 45 नंबर का बताइए क्या रहने वाला है? डी, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके बीच में, ये रहा, प्रकाश के किसके कारण सितारे टिमटिमाते हैं? सितारे क्या है? टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। ये बताना है आपको किसके कारण आते हैं। प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के आवर्तन के कारण, प्रकाश के उत्सर्जन के कारण या प्रकाश के अवशोषण के कारण। तो बताइए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? जी हाँ, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। किसके कारण? प्रकाश के अपवर्तन के कारण रहता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सौर कुकर में प्रकाश किरणों को फोकसित करने में किस दर्पण का उपयोग होता है? अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, पार्श्व दर्पण या समतल दर्पण? बताइए। जी हाँ, इसका सही आंसर रहने वाला है, इसका सही आंसर रहने वाला है, इसका सही आंसर रहने वाला है, क्या रहने वाला है बताइए फटाफट। जी हाँ, अवतल दर्पण। क्या रहने वाला है? अवतल दर्पण रहने वाला है। क्या रहने वाला है? अवतल दर्पण रहने वाला है, अवतल दर्पण रहने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विद्युत से लगी आग को बुझाने में प्रयुक्त होता है तो कौन सा होता है? CO2, H2O, ozone या पायरिन। बताइए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? जी हाँ, पायरिन रहने वाला है इसका सही आंसर, जिसे क्या बोलते हैं? अग्निशामक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अग्निशामक बोलते हैं दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, कौन सा विटामिन कॉड मछली के यकृत से मुख्यतः प्राप्त होता है? रेटिनॉल, कैल्सीफेरोल, राइबोफ्लेविन या बायोटिन? बताइए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? जी हाँ, कैल्सीफेरोल, कैल्सीफेरोल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? सौर ऊर्जा को, यूरेनियम को, हाइड्रोजन को, सीएनजी को? बताइए फटाफट किसे कहते हैं? जी हाँ, भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है हमारे बीच में, तरल अवस्था में गैसीय अवस्था में रूपांतरण को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? ऑक्सीकरण, ऊर्ध्वपातन, वाष्पीकरण या संघनन? क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। जी हाँ, बाष्पीकरण। क्या कहा जाता है? बाष्पीकरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सिनकॉन से प्राप्त मलेरिया की दवा का नाम बताइए। नाम बताइए, ए बी सी डी, बताइए कौन सी होती है सिनकॉन की छाल से जो दवा बनती है मलेरिया की, कौन सी होती है?
जी हाँ, कुनैन होती है। क्या होती है? कुनैन होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सिनकोना से प्राप्त मलेरिया की दवा। वापिस आ गया दोस्तों, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आता है नाखून पॉलिश परिमार्जक, जो आप नाखून से जो पॉलिश उतारते हो उसमें कौन सा रासायनिक होता है दोस्तों, ये आपको बताना है। बताइए फटाफट। एसीटोन, बेंजीन, यूरिया या एसिटिक अम्ल। जी हाँ, इसमें एसीटोन होता है। क्या होता है? एसीटोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वह प्लास्टिक जिसे एक से अधिक बार गर्म करके ऐच्छिक आकार में ढाला जा सके वह क्या कहलाता है? ए, बी, सी या डी? जी हाँ, ए नंबर जिसने दिया ऑप्शन बिल्कुल राइट है दोस्तों, ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे बीच में, इलेक्ट्रॉन का नाभिक के चारों ओर घूमना आधारित है अभिकेंद्रीय बल पर, अभिकेंद्रीय बल पर, अभिकेंद्रीय, अपकेंद्रीय, गुरुत्वाकर्षण बल पर या जड़त्व के कारण। तो इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? अभिकेंद्रीय बल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जी दोस्तों, आज की क्लास में अपने पचपन ही क्वेश्चन थे, देखते हैं आपके कितने क्वेश्चन सही होने वाले हैं। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसे लगी आपको। वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए साइंस की क्लास भी रहेगी दोस्तों, मैथ की भी क्लास रहने वाली है। आप प्ले लिस्ट में जाकर अलग-अलग वीडियो देख सकते हैं। जी हाँ, rajasthan GK की भी क्लास रहने वाली है, बी पार्ट की भी आपकी क्लास रहने वाली है। आपके लिए डेली क्लास आएगी दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।